हे वीवर्स कैसे हैं आप लोग आज मैं आपके साथ 5 ऐसे इंडोर प्लांट्स के बारे में इंफरमेशन शेयर करने वाली हूँ जिने लगाना बड़ा ही आसान है और ये प्लांट्स एर प्यूरिफायर भी करते हैं स्नेक प्लांट ये बहुत ही खुपसरोत इंडोर प्लांट है इसे ग्रो करना बहुत ही इजी है इसे इंडारिक संलाइट में रखना है और इसे पानी की भी ज़्यादा जरूरत नहीं होती इसे हफते में एक बार भी पानी दिया जाए तो काफी है नासा की एक रिसर्च के मताबिक ये प्लांट 24 आज अक्सिजन रिलीस करता रहता है इसलिए ये हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है इसलिए हम इसे घर में कहीं भी रख सकते हैं इवन हम इसे अपने बैटरूम में भी रख सकते हैं इसे पाइडर ब्लांट इसलिए कह जाता है क्योंकि इसकी पत्तू की वज़े से इसका शेप थोड़ा स्पाइडर जैसा दिखता है इसे लगाना भी बहुत आसान है इसे इन डारिक सनलाइट में रखना है और इसे पानी तभी देना है जब इसकी मिट्टी सूब जाए arrowhead plant जिसे हम zingonium plant भी कहते हैं यह बहुत slow growing plant है और इसे भी indirect sun light में रखना है जब इसकी मिट्टी सूब जाए इससे तभी पानी देना है गार्डन क्रोटन प्लांट इसे हम बड़ी आसानी से लगा सकते हैं ये प्लांट पत्तों से भी लगाया जाता है ये प्लांट इंडोर आउट्डोर दोनों के लिए अच्छा है इसकी मिटी हमेशा मॉइस्ट रहनी चाहिए मनी प्लांट ये भी बहुत फास्ट क्रोइंग प्लांट है इसे लगाना तो बहुत ही आसान है इसे मिटी में भी लगाया जाता है और पानी में भी बहुत से लोगों का ऐसा मानना है कि मनी प्लांट को घर में रखने से घर की जो निगेटिव एनरजी होती है वो चली जाती ह अब इस बात के पीछे मित है यह हकीकत या इस बात का हकीकत से कितना लेना देना है यह तो पताना है सो गाइस आप लोगों को यह वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रू बताएगे और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबस्क्राइब कीजी और इस वीडियो को लाइक कीजी मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए अल्ला हावे